Hello friends, welcome back to our YouTube channel. अभी हम लोग यहाँ पे IGL indraprastha gas limited की analysis करेंगे। कुछ दिन पहले ही, दो दिन पहले ही मैंने इसकी आपको analysis पोस्ट की थी, ठीक है। तो यहाँ पे हम लोगों ने डिस्कस किया था, अगर ये कैंडल यहाँ पे जिस तरीके से नीचे की ओर क्लोजिंग दिया था तो यहाँ से नीचे की ओर निकल सकता है। और हमने आ, बहुत कुछ यहाँ पे डिस्कस किया था, वो वीडियो आप देख सकते हैं। और जो नीचे के लेवल्स थे जहाँ पे बाइंग मैंने आपको बताई थी वो 400 के आसपास का लेवल था। एक बार वीकली टाइम फ्रेम पे हम लोग फिर से चलते हैं। तो वीकली टाइम फ्रेम पे, मंथली टाइम फ्रेम पे हम चलते हैं और मंथली टाइम फ्रेम के हिसाब से हमने यहाँ पे डिस्कस किया था, ठीक है, कि यहाँ पे ये जो लेवल है 400 के आसपास का, ये लेवल एक ब्रेकआउट लेवल है। तो इस लेवल के आसपास शेयर जब भी आएगा यहाँ पे, ठीक है, तो यहाँ पे क्या होना चाहिए, बाइंग होना चाहिए। लेकिन जिस तरीके से आज के दिन यहाँ पे बहुत ही ज़्यादा ये शेयर गिरा है, लगभग लगभग बारह परसेंट की गिरावट है, देखिए बारह परसेंट की, ठीक है। तो यहाँ पे एक पैनिक सेलिंग हो रही है और पैनिक सेलिंग के सिनारियो में क्या होता है, बायर्स एक्टिवेट नहीं होते हैं क्योंकि सभी लोग ऑलरेडी डरे हुए हैं, तो उस केस में जल्दी बायर्स एक्टिवेट होंगे नहीं। हाँ, ये होगा कि इन लेवल्स को जैसे ये शेयर टच करेगा तो यहाँ पे सेलिंग का जो स्पीड है वो कम हो जाएगा। क्यों? क्योंकि अगर यहाँ पे हाइट देखेंगे 480 से लेके 400 आने में सिर्फ इसको तीन दिन लगे हैं, ठीक है। तो यहाँ पे ऑलरेडी बहुत ही ज़्यादा ये सैचुरेशन के आसपास है। या फिर अगर इसके बाद भी इसमें सेलिंग कंटिन्यू होता है और ये इन लेवल्स को टच करता है 360 का, तो इसका मतलब क्या है, ऐसा पैनिक सेलिंग तभी होता है जब कोई भी शेयर के अंदर बहुत ही बड़ी गड़बड़ वाली न्यूज़ हो, ठीक है, इस शेयर के लिए सही न्यूज़ ना हो, तभी ऐसा कोई ना कोई सिनारियो क्रिएट होता है, तभी ऐसे पैनिक सेलिंग होता है। अदरवाइज अगर देखेंगे ये इस तरह का जब सेलिंग होता है तो ये नॉर्मल सेलिंग होता है, ये रुक के इस तरीके से फिर ये कंटिन्यू करता है। तो यहाँ पे अगर सेलिंग हो रही है तो आपको क्या करना है, उसके लिए हम लोग फिर से यहाँ पे वीकली टाइम फ्रेम पे चलते हैं। देखिए यहाँ पे मैंने आपको ऑलरेडी बता के रखा था, कभी भी किसी भी शेयर में कोई भी आप अगर फ्यूचर लें, ऑप्शन लें या फिर इन्वेस्टमेंट करें, कुछ भी करें आप, तो एक एसएल अपने माइंड में रखें, एक एसएल लगा के रखें, जीटीटी क्रिएट करके हमेशा रखें, ठीक है, ताकि कहीं पे भी ऐसा सिचुएशन बने तो आप एग्जिट कर सके और बैक ऑफ द माइंड आप रिलैक्स फील कर सके। अभी बहुत लोगों के पास क्या है, फ्यूचर में पोजीशन इसके पड़े हुए हैं और अभी भी उन्होंने इस, उसको क्या कर रखा है, होल्ड करके रखा है। अगर आप इसके दो दिन की चार्ट देखेंगे, चलिए अभी पहले यहाँ पे वीकली टाइम फ्रेम पे हम लोग देख लेते हैं। वीकली टाइम फ्रेम पे देखेंगे तो 403 के आसपास आज के दिन हमें क्लोजिंग मिला है और यहाँ पे यहाँ पे देखिए, ठीक है, और नेक्स्ट वीक की अगर हम लोग यहाँ पे बात करेंगे तो पूरे वीक में, पूरे यहाँ से लेके इन, अगर हम लोग पीछे बैक में जाएंगे तो कहीं भी इतना बड़ा हम लोग को एक कैंडल देखने को नहीं मिलेगा। मतलब बहुत ही अच्छी खासी यहाँ पे क्या हुई है, सेलिंग हुई है। अब जब यहाँ पे सेलिंग हुई है तो नीचे जो सपोर्ट के लेवल्स हैं वो कौन से हैं, तो ये जो लेवल था, ठीक है, ये एग्जैक्टली अगर देखेंगे तो यहाँ से इस तरीके से लेवल निकल के आ रहा है और ये इन लेवल का ब्रेकआउट लेवल था, ठीक है। तो ये एक लेवल है और नीचे की ओर देखेंगे तो 375 का लेवल है। अब इसमें एक वाइड रेंज की बात करनी पड़ेगी हम लोगों को, क्योंकि ऑलरेडी बहुत ज़्यादा सेलिंग हो चुका है। तो अब इसके नीचे आने की जो स्पेस है इन लेवल्स को ब्रेक करने की है, लेकिन वन वे में इस तरीके से ब्रेक नहीं होगा ये शेयर। हो सकता है यहाँ पे एक पुल बैक मिले, पुल बैक मिलने के बाद इन लेवल्स को जब ये फिर से एक रेजिस्टेंस की तरह काम करेंगे, यहाँ पे जब ये सेलिंग यहाँ से फिर से एक्टिवेट होगा तो धीरे-धीरे ये नीचे की ओर आ जाए, लेकिन वन गो में ऐसे दो तीन कैंडल बड़े बन के ये शेयर एकदम नीचे चला जाएगा, ऐसा पॉसिबल नहीं है। टेक्निकली यहाँ पे ऐसा आ, कुछ मतलब टेक्निकली किसी भी शेयर में ऐसा यहाँ पे दिखता नहीं है। कोई भी शेयर कोई भी शेयर बहुत तेज़ी से भी नीचे जाएगा तो उसमें भी प्राइस एक्शन कहीं ना कहीं पैटर्न फॉलो होता है और वो अपने सपोर्ट को फॉलो करेगा, राइट। अब हम लोग क्या करते हैं, यहाँ पे वन डे टाइम फ्रेम पे जाते हैं। वन डे टाइम फ्रेम पे अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे आज के दिन बहुत ज़्यादा स्ट्रेच हो गया है। कल के दिन ही मैंने डिस्कस किया था कि इन लेवल्स के आसपास क्या करना चाहिए, इसके पास स्पेस नहीं है, यहाँ पे एक छोटा कैंडल बनाना चाहिए। लेकिन जैसे ही आज गैप डाउन ओपनिंग हुआ और गैप डाउन ओपनिंग के बाद जैसे ही इन लेवल्स को इसने ब्रेक किया होगा, बहुत लोगों ने इसमें से एग्जिट करना स्टार्ट कर दिया होगा और अपना पोजीशन खाली करना स्टार्ट कर दिया होगा। वो देख के ये बहुत तेज़ी से नीचे की ओर गया और जब ये इस शेयर इस, इस लेवल को ब्रेक किया होगा तो तेज़ी से और नीचे गया। इसीलिए यहाँ पे एक पैनिक सेलिंग का हम लोग को कैंडल क्रिएट होता हुआ दिखा है, ठीक है। अभी नीचे की ओर जैसा हमने डिस्कस किया, वन डे टाइम फ्रेम पे भी अगर हम लोग चेक करेंगे तो हमारा जो रेंज निकल के आ रहा है 399 से लेके, ठीक है, इन कैंडल्स का जो यहाँ पे ब्रेकआउट है टेक्निकली एक सपोर्ट की तरह काम करना चाहिए, तो 375 का ही निकल के आ रहा है। तो यहाँ पे 25 रुपीज़ का रेंज है। कल के दिन इससे ज़्यादा नीचे ये गिरना नहीं चाहिए। अगर इससे ज़्यादा नीचे गिर रहा है तो यहाँ पे बहुत ज़्यादा पैनिक सेलिंग हो रही है और आपको एक अपना एसएल समझ के माइंड में रखना चाहिए और उसके बाद यहाँ से एग्जिट कर जाना चाहिए, ठीक है। पूरे के पूरे पैसे इसी शेयर के अंदर आप यहाँ पे रिस्क में ना उसको उसको रिस्क ना ले, उसको लूज ना करें, क्योंकि बहुत से मौके मिलते हैं मार्केट में हम लोग को पैसे बनाने के। तो अगर एक शेयर में पैसा जाता है तो उसे एग्जिट करिए, नेक्स्ट शेयर में हमारा नेक्स्ट शेयर में हम लोग वहाँ पे से पैसे बना लेंगे, ठीक है। तो आपको एक हमेशा जो है एक स्टॉप लॉस अपने माइंड में रख के अभी भी चलना होगा, ठीक है। तो कल के लिए अगर हम लोग बात करेंगे, कल यहाँ पे, कल मतलब नेक्स्ट ट्रेडिंग डे, ओके। तो यहाँ पे 15 मिनट टाइम फ्रेम पे देखेंगे तो यहाँ पे अभी जो सेलिंग का जो प्रेशर था वो कहीं ना कहीं कम होते हुए दिखा है। लास्ट टाइम जिस तरीके से क्लोजिंग मिला था उसी तरीके का पैटर्न इस बार भी फॉलो हुआ है। तो हो सकता है next day, next trading day में इसी तरह का पैटर्न फॉलो ना हो, क्योंकि जिस तरीके का दो बार पैटर्न फॉलो हो चुका है वो यहाँ पे फॉलो होने की प्रॉबिलिटी कम है। पीछे का कोई भी हम लोग को यहाँ पे अभी दिख नहीं रहा है। तो इस हिसाब से अगर हम लोग देखेंगे तो अगर मान लेते हैं, चलिए एग्जांपल फॉर एग्जांपल हम लोग यहाँ पे फ्लैट ओपनिंग होती है इन लेवल्स के आसपास, उसके बाद अगर इसका ब्रेकआउट ब्रेकडाउन होता है तो ये 475 480 के आसपास जाके इसको रुकना है, वहाँ उसके आसपास ही सपोर्ट लेना है, राइट। अगर मान लेते हैं यहाँ पे गैप अप ओपनिंग होती है तो ये एक लेवल है आज के दिन जहाँ पे ये चार पांच कैंडल यहाँ पे टाइम स्पेंड किया है, तो एक एक सपोर्ट की तरह काम करेगा। अगर ये सपोर्ट की तरह काम करेगा तो यहाँ पे एक थोड़ा सा हॉल्ट होने की सिचुएशन बन सकती है और उस केस में यहाँ पे इनसाइड कैंडल बनने की बहुत ज़्यादा प्रॉबिलिटी है, और जो कि ऐसे सिनेरियो में इनसाइड कैंडल बन सकता है अगर मार्केट थोड़ा सा गैप अप ओपन हो जाता है तो, ठीक है। या फिर एक छोटा सा यहाँ पे ये आज का कैंडल है, यहाँ पे इस तरह का कुछ कैंडल हम लोग को कल के दिन मतलब नेक्स्ट ट्रेडिंग डे में बन सकता है। तो इस तरीके की यहाँ पे प्राइस एक्शन पैटर्न हम लोग टेक्निकली एक्सपेक्ट कर रहे हैं। और बहुत ज़्यादा सेलिंग होती है तो उसके केस में भी मैंने आपको यहाँ पे बता रखा है। देखिए यहाँ पे कोई ना कोई इस शेयर के अंदर न्यूज़ आई होगी तभी इस तरीके की पैनिक सेलिंग चल रही है, तो उस न्यूज़ को भी आप जाके चेक करिए, उससे कितना ज़्यादा इसके फंडामेंटल्स पे इम्पैक्ट होगा वो चेक करिए। अगर इसका फ्यूचर उस फंड उस न्यूज़ के ऊपर डिसाइड होता है तो यहाँ पे डरने वाली बात है, और आपको अपनी analysis के बाद, अपनी पूरी तसल्ली के बाद कोई भी डिसीजन लेना है।
वीडियो पसंद आया होगा तो लाइक कर दीजिएगा, चैनल पर नए होंगे सब्सक्राइब कर सकते हैं। और एक बात हमेशा याद रखिए, दूसरे शेयर में हम लोग को मौका मिलने वाला है, ऐसा नहीं है कि इस शेयर में ही अगर आपने सारी पूंजी इस शेयर में लगा रखे हैं मतलब आप मार्केट को अच्छे से नहीं समझते हैं, ठीक है। चलिए, thank you for watching this video.